सबी को नमस्ते स्वामे नियूस के सभी दर्शकों का इस विशेश कारेक्रम योग वस्वास्ते में हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं इस कारेक्रम में हम प्रत्ति एक दिन योग की अलग-अलग विधाओं को अलग-अलग तरीके से योगिक उपायों को सीख रहे हैं जिससे कि हमारा शरीर, मन, बुद्धी ये सभी स्वस्थ रहे हैं और इस दोरान हमारे पास सभी दर्शकों के अलग-अलग सोशल मीडिया के माध्यमों से सवाल भी बहुत सारे आते हैं तो आज रविवार को हम सवाल रख रहे हैं आज हम अगनी चिकित्सा, अगनी तत्व की चिकित्सा के बारे में जानने वाले हैं और उसके बाद आप लोगों के सवाल लेने वाले हैं तो आज थोड़ा सा theoretical जानेंगे theoretical कि अगनी तत्व की चिकित्सा कैसे होती है अगनी तत्व की चिकित्सा करने के लिए क्या-क्या हमें आवश्यक्ता होनी चाहिए और क्या-क्या ध्यान रखना की बात है तो अगनी तत्व की चिकित्सा किसको कहते हैं अगनी का सबसे बड़ा जो पिंड है ना उसको सूर्य कहते हैं और सूर्य नामक पिंड से निकलने वाली सब्त रश्मिया सात किर्णें इन सात किर्णों को जब यह भूमी पर पड़ती हैं यह तो यह सात किर्णें हमें आरोग्य देती हैं स्वास्ते देती हैं और ये सातों किर्णों के अलग-अलग रंगों के माध्यम से अलग-अलग किस तरह से हमारे शरीर को ठीक कर सकती है वो कुछ उपाय है उसके अगनी तत्व की चिकित्सा अगनी तत्व से चिकित्सा पंच महाभूतों में से जो अगनी महाभूत है इससे हम शरीर को अपने कैसे ठीक करें कैसे जल से ठीक करें कैसे आकाश तत्व से अपने शरीर को ठीक करें और कैसे मिट्टी पृत्वी तत्व से ठीक करें अपने शरीर को ये अलग-अलग उपाय हैं जिसमें से सूर्य चिकित्सा जिसको हम कहते हैं अगनी चिकित्सा की रूप में ये डवलप हुई वो कैसे हमारे शरीर में उत्तम स्वास्ते को लाने के लिए कारगर है उत्तम स्वास्ते हमारा बढ़ जाया अच्छा हो जाया हमारे स्वास्ते हमारे दर्शकों में सभी के लिए उन्हों का 6 ay कि तो आमारे कई सारे हुपाय होते हैं अगनी त меньों से चिकिट सा करने कि कभ पर में सूरे की ढूप में लेटना है कभि कर हमें GARम-जल पीकर के गरम जल की पट्टियां बांद करके गरम जल में ही बैठे रहना है कब हमें गरम जल की पट्टियां बांद करके लेट जाना है कब हमारे सिर पर गरम जल की पट्टियां रखी जाएंगी कब हमारे पेट पर रखी जाएंगी कब उष्ण स्नान किया जाएगा कब स्टीम बात होगा कब स्नेहन होगा कब स्वेधन होगा यह सब चीजें हमें पता होनी चाहिए यदि हमें पता हैं तो ही हम अपने इस शरीर को अगनी तत्त की चिकित्सा दे सकते हैं अच्छे डंग से पता होनी चाहिए और यदि नहीं पता तो हम इस कारेक्रम में आपको बताएंगे अगनी तत्व की चिकित्सा से अपने शरीर के भिन भिन साधारण एवं गंभीर रोगों की चिकित्सा कैसे की जाए तो आगे आने वाले दिनों में भी हम बहुत सारी चीज सकते हैं जिनके और प्रशन हो तो आप वो प्रशनों को भी कर सकते हैं तो सबसे पहले हम सवाल ले रहे हैं एक बहन जी का था कि उनके साथ ऐसी सिती है कि उनको चलना बहुत पढ़ता है उनका जौब ही ऐसा है तो उनके पैरों में छाले पढ़ जाते हैं तो पैरों में छ आक जिसको कहते हैं उस आक नाम के आकड़े के पौधे को उसमें फूल होते हैं कटोरी नुमा उस पूलों के अंदर से उसके अलावा उस डंडी के अंदर से दूद निकलता है उस दूद निकलने के लिए उसको थोड़ा सा दबाना पड़ता है तोड़ना पड़ता है जैसे ह उसको तोड़ा तो आपका उसमें आकड़े का दूद दिखाई देगा आपको फिर उस दूद की 10 बूंदे आप ले आए और उसके अंदर 10 बूंदे ही नारियल का तेल डालें शुद्ध नारियल का तेल तो ये 20 बूंदे लगबख दूसरा सवाल है खुजली बहुत ज्यादा होती है विशेश कर इस सर्दियों में इस गर्मियों में तो कुछ ज्यादा ही होगी इचिंग तो इचिंग का क्या घरेलू उपाय है तो घरेलू उपाय इचिंग का जो घरेलू उपाय है वो क्या है उसके लिए हमें एक तो दूद और एक नारियल तेल दूद और नारियल तेल का मिक्सचर करके बराबर मात्रा में हमें लगाना चाहिए जिससे की खुजली की समस्या दूर हो जाए दूसरा मुलतानी मिट्टी का जो पिसावा भाग पिसीवी मुलतानी मिट्टी को पानी में भीगो करके रखें और भीगो करके के रखने के बाद उसी को साबुन से साबुन के बजाए उसी को लगाए अच्छे डंग से लगा दे पांस साथ मिने लगा रहने देवें फिर पानी से स्नान कर लें आपकी खुजली सदा के लिए समाप्त हो जाएगी यदि आप बाहर जा सकते हैं कहीं बालू रेत मिल जाए सुबह उठकर के आपको कपड़े में सूती कपड़े में अत्वा बोरी के टुकड़े टाट के टुकड़े में आपको उसको लगाना है और लगा करके उसकी पट्टी करनी जहां पर खुजली ज्यादा हो रही है पूरे शरीर में हो रही है तो पूरे शरीर का तो मैंने मु मिल जाए दो तीन फिट एक दो फिट गड़ा खोद करके उसमें से निकाल लें तीन मेट्टियों को अंक्स कर लें इन तीन मेट्टियों को मिक्स करने के बाद इनको पहले कूट पीट लें तरसे पत्थर कंकड और कच्रा जो भी आपको दिखराय थोड़ा बहुत उसको निक पात्र हो जाएं चाहिए पात्र में हैं पानी नहीं टालना शौनों पानी हो जाए अब करके पर पूरे तरह से इसको ऐसे चलाना है लगाना है जब पूरी लग जाए तो उसके पूरी लगने के बाद हमें इसका लेप करना है पर डिका ऐसे लगा थे में थोड़ी ठंडी-ठंडी से लगए एदि किसी को तो चदर ओड़ ले चादर यां कंबल ओड़ लेए अगर ठंडी ठंडी लग रही है तो यह गरम मिट्टी पट्टी हो जाएगी और यदि नहीं लग रही है ठंड नहीं लग रही है क्योंकि आदा गंटे से एक गंटा आपको रखनी पड़ेगी तो जिसके पेट में समस्या है जिनको कब्ज हो रखिए अभी कब्जी के भी सवाल बहुत सारे आये हैं तो इसका भी सवाल का समाधन देता हूं कि पीट में अंदर आंतों में अंदर मल चिपक जाता है वर्षयों से चिपका रहता है वह आपके कब्जी को ठीक नहीं होने देता है उसके लिए आप ऐसे मिट्टी पट्ट बाद जो यह मिट्टी आपकी निकलती है यह मिट्टी का दुबारा प्रेयोग नहीं करना है इसको फिर डॉल देना मिट्टी में रेकिन दुबारा प्रेयोग करने की नए यह हमारे बहुत सारे दर्शेक इसमें जुड़े होें गौतम जी क्रशिष जी युराज जी समीर बहुत सारे दर्शेक सभी का हारदिक अभीनंदन है आभार है इसी तरह से इस करेक्टर में आप जुड़े रहे हैं यदि आप लोगों के कोई सवाल है तो उन सवालों को आप उठा सकते हैं हमारे जो एकटे सवाल हो गए एक हफते दस दिन में उन लोगों में से लोगों के सवालों को ले रहे हैं गिलोए का प्रयोग कैसे किया जाए तो गिलोए का प्रयोग बहुत तरीके से किया जाता है एक भाई का सवाल है उदैपूर से वो कहते हैं गिलोए का प्रयोग हम कैसे को तोड़ें और धोले में अच्छे डंग से धो करके इसको च्विंगम की तरह चबाते रहें आदे गंटे तक चबाते चबाते खत्प हो जाएगी इसका ताजा रस आपके भीतर चला जाएगा और उसके बाद आपकी इम्मुनिटी अच्छी स्ट्रॉंग हो जाएगी और इ दूसरा गिलोय का प्रियोग इसको कूट करके इसकी कुछ रस निकल जाती है कुछ रस को ताजा ताजा ही आपकी जीप पर लेना है तो गिलोय का यह दूसरा प्रियोग बता दिया तीसरा प्रियोग है इतनी डंडी का पांच गुना इतनी डंडी का पांच गुना जिसका आमने रस निकाला था इतना ही रस आपको इतना ही भाग आपको गिलोए की डंडी का गिलोए के पत्तों की बात नहीं चल रही है गिलोए की डंडी जाये वह नीम पर चड़ी वह अत्वा बिना नीम पर चड़ी वह इस गिलोए की डंडी को लेकर पिर इसको थोड़ा सा कूट करते रहें करते रहें कर तक कि आदा गिलास न रह जाएत का और इसकी लोग पकाते रहना आप लोग जब तक भस्तरी का प्रणयाम करते भी रहें और इन घरेलू योगों को गरेलू उपायों को सुनते भी रहें कोई लोग अनुलोम विलोम कोई कपाल भाती कि निकोज सबको अलग-अलग रोगों के हिसाब से अलग-अलग प्रणायाम हम बताते रहते हैं अपने अनुपूल प्रणायाम करते रहें कुछ लोग सूख्ष में प्रणायाम करते रहें कि श्वास पर के गर्दन पीछे श्वास शोड़ते हुए गर्दन आए थोड़ा शरीर में गती भी पैदा करें कुछ तो कर ले में सुख्ष्व एयम प्रणायम और पिर प्रणायम में आजाए और धीरे-धीरे करें तो ज्यादा अच्छी दंग से हो जाएगा ऐसे एक इसमें प्रशन आया कि मिर्गी का दोरा पढ़ता है तो उस व्यक्ति को कैसे एपिलेप्सी के दोरे वालों को कैसे ठीक किया जाए तो एक्यूपेशन में यहां पर नाभी चक्र का यहां बिंदू है इस वाले बिंदू को दबाया जाए पैर में भी इसी प्रकार से यहां पर एपिलेप्सी के लिए यह नाभी चक्र का बिंदू है इसको बीचों छिंकने लगजाते हैं कई सारे और कभी भी छीनक लेते हैं तो ये छीजने की समस्या जु है यह के रूप में उनके गर में आगए ने करमें आ गये तो वह कैसे इन स visualization पाएं उसके निदान के लिए आपको यहां बीचों बीच बिन द यहां पर उपर वाला भी नहीं नीचे वाला भी नहीं यह अवर ए तीन बिंदु है इन तीनों के बिलकुल बीच में आपको हम जूम करके भी दिखा रहें कि कहां पर है यह तो इस बंदु को आप वीस से पचास ऐला दबाएं एक दो तीन इसको दबा करके एक दो सेकंड के लिए होल्ड किया जाता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस यह एक्यूपेशर का बहुत ही महतपूर्ण बिंदू है जिसको हम छीकों की ऐलर्जी आती है यह किसी को होती है तो यह ऐलर्जी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी आपको और कोई भी संसार की दवाई नहीं लेनी पड़ेगी हमने खुद ने इन हातों से कितने ही लोगों की इस ऐलर्जी को ठीक किया इसलिए इतने विश्वास के साथ बूल पा रहे है तो एपिलेप्सी के दौरे नहीं पड़ेंगे मिर्गी के दौरे पड़ना बहुत खतरनाक बात है उसके लिए और उसके अलावाद छीकों की ऐलर्जी के लिए छीक वाली ऐलर्जी के लिए और देखते हैं एक बहन ने एक भाई ने दोनों नहीं सवाल कियें कि योग में या गरेलू निसकों में आप कोई नशा चुड़ाने का उपाए बताएं नशा चुड़ाने का एक उपाए हम गरेलू प्रयोक के रूप में आपको बता रहें यह हम घर में भी बनाते हैं तो यह टुकडा है अद्रक का आपको और जूम करके दिखाया जा रहे हैं ये अद्रक का टुकडा है, इसके अंदर होता है सलफर बहुत सारा, आप जो नशा करते हैं न, चाय का हूँ, कौफी का हूँ, सिगरेट का हूँ, बीडी का हूँ, गुटके का हूँ, जर्दे का हूँ, शराप का हूँ, हिरोईन का हूँ, ड्रक्स का हूँ, अफीम का हूँ, गांजे का हो अत्वा चरस का हो इतने सारे नशे और भी इनके अलावा भी बहुत सारे नशेले पदार्त होते हैं इन समस्त नशें को ठीक करने का सबसे बढ़िया उपाय होता है सल्फर जैसे ही इनको पिया जाता है तो सल्फर मिल जाता है तो वेक्ति की थोड़ी देर त्रिपती हो जाती है लेकिन आप इसको छुड़ाना कैसे है छोड़ना चाहते हैं बहुत सारे लोग लेकिन उनको उपाय नहीं मिल रहा कुछ बैसा की चाहिए वैसे तो सबसे बढ़िया होती है मन की संकल्प शक्ती आपने विचार कर लिया चूड़ गया लेकिन फिर भी कईयों को कष्ट होता है तो उसके लिए आप इस तरह की अद्रक को गर में तयार कर लेए अद्रक कैसे तयार की जाती है आप अद्रक को काट लेए और काट करके ऐसे सुपारी के तरह चोटे-चोटे टुकडे कर लेए और ये चोटे-चोटे जब टुकडे आप कर लेंगे तो इन टुकडों में आप नीबू का रस डाले जिससे कि ये पूरा भीग जाए उसके अलावा इसमें काला नमक डालें अच्छा-कासा जिससे कि वो पूरा भीग जाए फिर इसको साथ दिन के लिए आप धूप में सुखाने के लिए छोड़ देवें धूप में पूरी तरह से जब ये सूख जाएगा तो अच्छे डंग से ये साथ दिनों के बाद ये तयार हो जाएगा फिर इसको जब भी नशया करने की आपकी इच्छा हो चाय काफी से लेकर के शराब गांजा चरस अफीम तक के नशय को छुड़ाने का काम करता है इतनी बड़िया चीज अप गर में तयार हो गई नैचुरल सलफर इसमें भरपूर मातरा में है विटामिन डी है इसमें चार ही चीजें है एक तो अदरक है दूसरा काला नमक है तीसरा नीबू है और चौता सूरच की धूप है यह चार चीजें इसमें मिक्स है और यह चारों चीजें से मिलकर के सबसे बड़ी संसार की सबसे बड़ी नशामुक्ती की दवाई बन जाती है और यह नशामुक्ती की दवाई जो है आपको बड़े से बड़े नशे को अब इसमें कुछ लोगों का एक दो के सवाल भी आते हैं कि कितने दिन में छूट जाएगा तो हमने देखा कि बड़े से बड़े नशेडी व्यक्ति चाहे वो चाहे कॉफी का हो नशेवाज चाहे वो शराप का हो बड़े से बड़े नशेडी का भी 15 से 20 दिनों के इसके सेवन से हो जाता है अब इसको सेवन कैसे करना है जब भी मान लिजे सिगरेट पीता है कोई व्य जीप पर ज्यादा दिर बरदाशनी होगा इसको साइड में रख लिया साइड में रखा रहा गंटा दो गंटा इसका रस आता रहेगा यह आठाट गंटे तक एक टुकड़ा चल जाता है और बहुत देर तक चलता है जब तक रस आता रहेगा तब तक नैचुरल सलफर आपके ठीक होती चली जाएगी यह उन लोगों के लिए है जो लोग वास्ता में अपने मन से चोड़ना चाहते हैं अब वैसे ही तो हमारे पास दवाई है कि पति देव छोड़ना चाहते है और श्रीमति जी ने इसको दवाई सबजी में मिला के दे दी वह हमारे पास नहीं है यह उन लोगों के लिए जो वास्ता में छोड़ना चाहते हैं तो ये अद्रक से बनी वी इतनी सुन्दर नशा मुक्ती अमरित नशा मुक्ती की दवाई है इसको आप गर में बना सकते हैं और ये वैसे भी मुख पाक के रूप में भी प्रयोग की जाती है इसे मुख की नमक भी होता है सवाल तो बहुत सारे हैं फिर भी प्रयास करते हैं आज जितने सवालों का जवाब दे पाएं एक सवाल हमारी बहन का माता जी का है सवाल उन्होंने भी लिखा है कि इतनी उम्र में तो सब के गुटने में दर्द होता है क्या ऐसा कोई उपाय है क्या आप ग गिलोए में ऐसे ताकत नहीं है जो हमारे गठिया में जो है लाप पहुंचा है गठिया का दर्द ठीक करें तो उसके लिए गिलोए का ही प्रयोग बता देता हूं थोड़ा कम कर दो जूम आउट ठीक है ठीक है तो गठिया में गिलोए का प्रयोग क्या होता है गिलोए की डं स्ट्आनों पर गिलोए का ही चूर्ण मिल जाता है तो आपको डून ना तो पड़ेगा एकदम से जूरी नहीं है आपको एक जगे मिल जाए रिवेदिक stores पर आसानी से मिल जाता है कभी पं सारी का नहीं पर अब आप एक बार उसकी का चूर्ण कितने होता है उस पांच ग्राम चूर्ण को आपको प्रती दिन आपको सुबह सुबह खाली पेट इसको लेना है और पानी पी जाना है इसकी फंकी लेनी है फांकी मारनी है पांच ग्राम चूर्ण आपको लेना है और पानी पीना गुन-गुना उसके साथ यह गठिया में बह लोग से आपको बता दिया एक और प्रश्ण था बहन जी का एक भाई का भी था पांच साथ लोगों के प्रश्ण दे के कान के लिए गिलोए कोई लापकारी हो तो आप बताओ गिलोए से तो आपने बोला था कि उपर से लेकर नीचे तक सारे रोग ठीक हो जाते हैं तो कान मे लेक बाहिए करवट दाएं करवकर तक कैसे भी गिलोए की जो रस होती है न इस गिलोए की रस पहले ताजा निकाले पांच साध बुंद उसके अब पांसाद बुंदों को आप अपने कान में डालें उसके उपर रूई लगा दें और इधर भी ऐसे कर लेएं दोनों कानों की शुद्धी हो जाएगी कानों में कई महीनों से आप ताजा ताजा पांसाथ बूंदे आपके जो कान का मैल है वो निकल के बाहर आ जाएगा बहुत सारे दर्शक हमारे अभी भी जुड़े वे और लगातार इस करेक्रम को देख रहे हैं और प्रणयाम भी साथ-साथ में करें एक माता जी का फोन आया कि हमारे बच्चे जो ह गये इस अध़े चुड़ाने के लिए पांच लॉंंग लेकर कि एक गिलास अधे गिल्स में आप पकाएं उसको उसको काॉड़ा बन जाएगा अच्छे ताज से केवल पांच लॉँग तो पांच लॉँग का कारणा बना है ज्यादा देड़ propor Πानेल को पानी को पछित प मिट्टी खाने वालों के अक्सर पेट में कीड़े पैदा हो जाते हैं और पेट में कीड़े दो प्रकार के होते हैं एक होते हैं कद्दू दाने जिनको कहते हैं और एक और होते हैं दो प्रकार के कीड़े होते हैं दोनों ही प्रकार के कीड़े जो नारियल जो कच्छा बाजा और काटते हैं बहुत तीज तो यह कैसे ठीक हों तो कच्छा नारे जो आप पानी है पूते हैं किसे लाकर करके आप अइसको काट ०ो ओड्य होता है कि भाड होता है उसको आप काट करके चुकड़े कर लें और उन टक्ड़ों को खाली पेट चबा चबा करकर की खाएं और सारे दिन कुछ नहीं हमेशा की प्राभ्रमें ऐकी दिन में ठीक हो जाएंगी आपकी सारे केसारे क Grimia आपकी मल द्वार से बाहर निकलाएंगी एक ही दिन में हो जाए निए उसको कोई भी बोजन नहीं देना उस दिन केवल आपने वही और पानी लेते रहे पानी पीते रहे और एक ही दिन में आपके कीडों की समस्य सदा के लिए दूर हो जाएगी तो मिट्टी काने की आदत चुड़ाने के लिए लॉंग एकात कि अपने सब दर्शकों के नाम तो नहीं ले पा रहा लेकिन सवाल इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि एक-एक सवाल कई-कई लोगों ने किया है तो कौमनी आप सब के समाधान आ जाएंगे जो लगातर हमारे कारिक्रम को देखते रहें उन सब को सामुएक रूप से जवाब करके देखा है घर मोता है कि अभी सब्सक्राइ्ट केुझक में टेंट को टे उच्रे में थैसी कहलें को ठास्तों पर्च राइसा के अच्छी रंग से शिल्वें में चला करके रए meronsy और जब वो पेस्ट बन जाए तो आपके जोड़ों में दर्द है गुटने में दर्द है तो गुटने पर लेप को यह लगाए पूरे अच्छे डंग से गुटने पर लेप लगाए और फिर कपड़ा उठा करके पट्टी की तरह उसको बांद दे रहे रात को सुझ गाए तो दूसरे पहाँ अब ब्हुत के लिए दोनों में आपको लगादी है माली शिया आप जोड़ों और धार है उन जोड़ों पर सुझ गार्षा तो इससे कि अम्रूज के जोड़ों का लिए बांधने से जोड़ों के पशेश हो ब्याद होता है अमने कई सारे लोगों पर इन नहीं बढ़ता तो यह हमारा जियोडों में दर्द का एक उपाय था फिर और एक-दो सवाल और पंसात सवाल और ले लेते हैं कि कबज का एक और उपाय की कुछ बताएं कबज के लिए बहुत सरे उपाय करकर के ठक गया है रात्री में गर्म दूद में लेले में एक चम्मच बादाम का तेल जिसको बादाम रोगन कहते हैं तेज गरम दूद होना चाहिए जैसे आप चाय तेज गरम पीते हैं वैसी पहला तो चाय छोड़ देवें कब्ज को और एसिडिटी को गैस्ट्राइटिस को इन सबी चीजों को पैदा करता है तो कोशिश करें पेट की समस्याओं से बचना चाहते हैं तो चाय कॉफी तो सबसे पहले छोड़नी पड़ेगी और यदि इसको छोड़ दिया फिर आपको कबज को ठीक करने के लिए कुछ और करना नहीं पड़ेगा सुबह उठकर के पानी पीए ठोड़ा फिर भी किसी की ज़्यादा समस्या आ रही है तो रात को सोने से पहले जब आदा गंटा पहले आप गरम दूद जो की गाये का होना चाहिए उसमें आप आदा गिलास ले सकते हैं एक गिलास जितना भी आप लेना चाहिए उसमें एक चमच बादाम रोगन डाल करके उसको ग अब जी के लिए बहुत रामबान है पेट में लिवरिकेशन आतों में पहुंचता है उसके अलावा भी पुष्टी मिलती है बादाम रोगन से पुष्टिकता बढ़ती है और रेचक भी है यह आपके पेट को साफ करने का काम करता है तो बादाम रोगन से किसी प्रकार की क किसी पीडा कानभव नहीं होता और पेट आपका नैचुरली क्लियर हो जाता सुबह सुबह तो यह बादाम रोगन के प्रियोग से आपको पेट को साफ करना कबजी को ठीक करना बताया और हमारे कुछ भाई बैनों के प्रियोग ले लेते हैं एक ने तो पूछा कि चूओं को हैं लेट तो सभगाने का आपके पास क्या हुपाय अब क्यूआ को कपाल भाती तो करा नहीं सकते तो उनके घं़ाने का एक बढ़िया स उपाया पूछा यह ता मैं सवाल देभ तो सभसें बढ़िया हुपाय जो अमने पने गर भी करके देखा और बी परिछिते हों formerly गर्म पहले ही दिन से आपके घर में चुवे आना बंद हो जाएंगे तो चुवों को भगाने का सबसे बढ़िया तरीका है फिटकरी इससे छुपकलिया भी नहीं आएंगी तो छुपकलिया और चुवे इनको भगाने का सबसे बढ़िया जो घरेलू योग है या घरेलू है कि हां इस गर में तो वास्ता में हमारे को भगाने वली चीज है तो वह रस्ता भूल जाए उनको रस्ता भूलाने के लिए 10-15 दिन तो इस प्रेयोग को करना ही पड़ेगा तो यह हमने तो अपने गर में कितने ही सालों से इस प्रेयोग को करके बिल्कुल मुक्त हो रखें सारी समस्याओं से अब पूछा था किसी ने तो मैंने इसलिए बता दिया तीन-चार सवाल आये थे लेकिन छुपकली के चुओं के दोनों के इन दोनों का बढ़िया साब को पाय बता दिया बालों की जड़ों को मजबूत बनाने के लिए क्या किया जाए तो पहले तो मैं यह जानना चाता हूं जड़े कमजोर हैं आपको कैसे पता क्या बाल जड़ने हैं क्या क्या बाल पकड़ने में आते हैं तो थोड़े से आ जाते हैं कंगे में बहुत सब्सक्राइब निकल जाते हैं तो इसके लिए पहले पेट को अच्छा बनाएं पेट को अच्छा प्राणेयाम करना है हम आधि योग का बहुत महत्व है हमारे जीवन ने इसको तो करना ही करना है सबीकों का दर्षकों के बहुत-बहुत पाने का क्या उपाय है हमारे अक दर्शक ने प्रश्ण किया कि कान बहता बहुत है तो कान बहने का सबसे बड़िया उपाए हमने जो करवा के देखा लोगों पर वो है शून्य मुद्रा का भ्यास तो शून्य मुद्रा आप दिखा रहे हैं जून करके बीच वाले उंगली को ऐसे अंगूठे की जड़ में लगा दिया जाए ऐसे दबा दिया जाए इसको शून्य मुद्रा कहते हैं आदे से एक गंटा रोज लगानी पड़ेगी यदि आदे से एक गंटा नहीं लगाएंगे तो इससे कोई लाब नहीं होगा यह आपको शून्य मुद्रा यह कान के बहना कान में दर्द कान में फंगल इंफेक्शन कान में और भी किसी प्रकार की समस्या है जिसको कम सुनाई देना बहरापन भी है वो भी इस शून्य मुद्रा के नियमित अब्यास से कुछ समय लंबा समय करना पड़ेगा दो चार प बता दिया एक आईरवेद में बहुत सुन्दर सा एक तेल आता है जिसको हम कहते हैं क्षार तेल तो तेल आपको बाजार से लाकर के ज्यादा समस्या जदी हो रही है तो तेल लाकर के उसकी दो-दो बुंदे दिन में दो से तीन बार अपने कान में टपका देनी चाहिए ज जोड लगाते हैं ताकि कान की तरफ इसका प्रेशर एयर का बनें पूरा जोड लगता है कान बंद से भी हो जाते हैं फिर खुल भी जाते हैं इस प्राणायाम को दस बार करें रोज करन रोगान तक फिर से एक बार बता रहा हूं नाक बंद कर लिया मुह में अंदर से अवा बरी गालों को फुलाया और पूरा जोर लगाया जिससे की कानों की तरफ एयर का प्रेशर बने ऐसे जब यह बनेगा तो कान बंद हो जाएंगे और कान बंद हो जाए फिर इसको अनुभव करें काफी देर तक इतना जल्दी छोड़े ने ऐसे कान की विबिन समस्याओं को ठीक करने का सबसे बढ़िया हो पाए हैं कर्ण रोगान तक प्रणया शून्य मुद्रा और शार तेल यह आपके सामने जो अद्रक का टुकड़ा लिया था वो अभी भी चल रहा है और यह कई गंटे तक चलता है इसलिए इसको जीप पर ज़्यादा देर नहीं रखना जिससे की चाला नहीं हो जाए साइड में रखना चाहिए इसका रस आता रहेगा आपका नशा करने की इच्छा ही नहीं होगी बालों की जड़ों को कैसे मझबूत किया जाए ये सवाल जो था इस सवाल ठीक कर लेते हैं पहले जान लेते हैं फिर भी इन्होंने पूछा आे कि बाल बहुत जड़ते हैं तो क्या करें तो पत्ता गोबी ले आएं पत्ता गोबी का सलाद काट करके एक प्लेट रोज खाएं आपके बाल जड़ना पहले ही दिन से कम हो जाएंगे दूसरे दिन जब आप नहाने जाएंगे तो आपके बातरूम में जो बाल बहुत सारे गिर्टे थे बहुत कम हो जाएंगे पहले ही दिन 24 गंटे में एसर हो जाता है पत्तागोवी से भी बहुत सारे लोग डड़ते हैं कि ऐसी आती है वैसी आती है पत्तागोवी अच्छी आती है आप ऐसा मत सोचें गरम पानी में आप इसको भीगो के रखें अच्छी शुद्ध हो जाती है कुछ लोगों ने वह प्लास्टिक की को बजार से ले आए पिसावा लाएं तो बहुत अच्छी बात है तो रिठा शिकाकाई को जब भी आप नहा रहें इससे पहले एक रिठा का एक चम्मच शिकाकाई के दोनों का पिसावा फॉर्म एक गिलास पानी में डाल देंगे इसको अच्छे डंग से बॉयल करें दो गिलास पानी ले लेंगे और अच्छे डंग से तो दो चम्मच हो गए और दो गिलास पानी हो गया इसको आप अच्छे डंग से गर्म करें और बनाते हैं जैसे लग कडा बनायी और जब यह when गर बनकरको त्यार हो जाए यह एक गिलास रह जाए, एक या सवर गिलास रह जाए, तब आप इसको ठंड़ा होने देशे, ठंड़ा हो जाए पूरा उसके बाद आप अपने सिर में में लगाए, पूरी अच्छे डंग से जैसे शैंपू लगाया जाता है, ऐसे सब जड़ों में अंदर इसको पिला पानी बचा के रखे 15-20 मिन तक यह जड़ों में उतर जाएगा फिर उसके बाद जब आप नहाने जा रहें तो फिर इस पानी को थोड़ा से एक बार और लगाएं और फिर आप सिर्दो लें इस से आपके बालों की जड़े मजबूत हो जाएंगी तो आपके बाल नए भी बहुत सारे लोगों के सफेद हो जाते हैं तो बड़ा तनाव का कारण हो जाता है इसलिए बालों का काला घना और जड़ों से मजबूत होना यह कैसे गरेलू प्रयोगों से संभव है हम यह जान रहे हैं कान बहने का उपाय हमने बता दिया यूराज जी को और समीर जी गु अमस्ते हमारे और भी दर्शकों के कईयों के सवाल जो आएवे हैं एक हफते से उनका ले लेते हैं यह कहते हैं कि हम पहाड़ी इलाके में रहते हैं कि कहीं वीकानेर की तरफ के हैं एक सीकर के तरफ से दो लोगों के आएं कि पहाड़ी इलाके में रहते हैं और हमारे बिच बिच्छू और सांप कुछ ज्यादा निकलते हैं तो आपके पास कुछ आपात काली नियोग आसन प्रणयाम अत्वा गरेलू प्रयोग हो तो आप अमें बताएं कि किस तरह से इस जहर से बचा जा सकता है तो आपको बता दूँकि जहर से बचने के लिए जहर का ही प्रयोग किया जाता है और वह जहर हमारे रसोई में होता है वह क्या होता है हमारे को जब सांप ने काट लिया हो अत्वा बिच्छू ने काट लिया हो तुरंत उसका जहर उतारना है क्योंकि पहाड़ी इलाके वालो जब भी शाना पत्वा विच्चु ने काट लिया हो तो आपको सबसे पहले पहले जो उपाय करना है वो आपको मेरे टकने पर ही जूम करके हम दिखा रहे हैं जिससे कि आपको एक बार में पता लग जाए कि घरेलू प्रयोग क्या जब तक उसको आप हस्पीटल ले जाए विक्ति को पॉईजन कंट्रोल सेंटर ले जाए तब तक आपको कैसे उसको कसई करना है स्टकने के ठीक नीचे का ये आधा सरकिल हाफ सरकिल इसको यू दबाते रहे अच्छे डंग से इससे जहर चड़ेगा नहीं जहां है वही ठहर जाएगा ये मास्टर पॉईंट है अच्छे डंग से इसको चला ले और बहुत दबा दबा करके इसको चलाए पंदरा बीस स्पीटर ले जा रहे हैं तब तक इसको दबाते रहें व्यक्ति मृत्यू को प्राप्त नहीं होगा वरना कई बार ऐसी गटना हो जाती है जब तक व्यक्ति पहुंचता है तब तक वो मर जाता है बहुत बार ऐसा होता है प्राया ऐसा हो जाता है तो इसलिए ये वाला पॉ और चाहें तो आप पूरा सर्किल भी चला सकते हैं लेकिन पूरा दबेगा ही नहीं आपसे आदा ही दबेगा तो यह आदा पूरा जहां जहां गड़ा है जहां जहां अंगुठा चल जाता है अच्छे डंग से इसको चला लें बहुत अच्छे डंग से इसको ऐसे चला लें यह हमारा साप को काटेगा, ऐसे दूसरे पैर में भी, और दूसरे पैर के दोनों टकनों की तरफ, टकनों के दोनों तरफ, यह दोनों पैरों में करना है, और हाथ में भी करना है, हाथ में जो पॉइंट है वो है यह वाला, यह है मास्टर पॉइंट, इस हड़ी के खतम होते ह होते होते हैं यहां पर यहां दबाया जाता है कि ऐसे दबाया जाए इसको मास्टर पॉइंट हाथ का कहते हैं तो यह तो एक्यूपेशर का प्रियोग बता दिया एक्यूपेशर के प्रियोग के अलावा घर में रसोई में आपको बताया था कि जहर का तोड जहर से निकलता है तो जहर का पोर जब जहर से निकलेगा तो कैसे निकलेगा तो ग़र में जीरा होता है हमारे रसूई में और नमक भी होता है जीरे को पिशावा नमक एक छमीज नमक शहद यह चार चीज़ों को आप लेए quo शुबγαत और भी कुछ सवाल किया है कि बिच्छू के अलावा और भी जहरी ले प्राणी हमारे आसपास में गूमते हैं सब का जहर कैसे उतारा जाए तो आप बहुत सारे प्राणी है तो फिर पूरा एक मास्टर प्रियोग बता देता हूं तो जीरा एक चम्मच एक चम्मच नमक यह दोनों तो ले लिया फिर दो दो चम्मच आप घी के दो चम्मच आप इसके शहद के चार चीज़े ले ले लें तो चार चीज़े लेकर के इन दोनों चीजों को एक पात्र में रखें, पहले तो गी को और शहद को, गी और शहद बराबर मातरा में अपने आप में विश्ख का काम करता है, इनका सेवन नहीं करना चीज दोनों को बराबर मातरा में, कहीं कोई ऐसी चीज हो, जिसमें आप शहद भी हो और गी भी हो, द पूरे तरह से तो तीन चमच ले लें और यह एक एक चमच जीरा और एक चमच जो है नमक यह आपको चारों चीज़ें डाल करके इसको गर्म करना है घी में और शहद में जैसे गर्म करेंगे तो इसका विश्का प्रभाव और तेज हो जाएगा अब यह पूरा मिक्स्चर हो जाएगा मिक्स्चर को पूरा फैट करके एक पेस्ट बना लेंगी और जहां पर काटा है उदर उदर लगाए काटने के निशान के अलावा भी आपको माली जी यहां काटा तो यहां पर उसका लगाए थोड़ी देर में विश्का प्रभाव समाप्त हो जाएगा पूरा जह पाड़ी क्षेत्र में पैदा होने वाले बहुत सारे जीवों का हो एक भाई का आया है कि हमारे छोटे बच्च्चों के कब्ज हो जाती है तो क्या करें ग्रित कुमारी हम बड़े लोग तो पी रहें उससे हमारी कब्ज तो ठीक होगी लेकिन बच्चों के साथ कैसे किया जाए तो बच्चों के साथ साबुन थोड़ा सा ले करके उनकी नाभी पर लेप किया जाए और ग्रित कुमारी का जो गूदा होता है जिसको अपन अलोव के साथ में ऐसे मसाज की जाए तो अच्छे डंग से आपके बच्चों का कब्ज ठीक हो जाएगा बिना किसी दवाई के ही हो जाएगा उनको थोड़ा भोजन चबा-चबा करके खाने की सला दें बैट करके चबा-चबा कर खिलाएं उनके भोजन में सलाद को शामिल करें तो उनको कभजी हो गाई नहीं पोटी बहुत आती है उसमें क्या किया जाए उल्टी के लिए सबसे अम्रूत के पत्तों का अमूत के पत्तों को तोड़ लिया जाए और उसका कारवज मनाने पर जैसे आप गलास पानी डालेंगे तो आदा गलास रहे जाए बनाए और काड़ा उसको पिला देवें करम गड़ा उल्टी बार-बार हो रही है रुक नहीं रही है तुरंत रुक जाएगी इतना बढ़िया उपाय है जी गरेलू आपको वही उपाया बता रहे हैं जो आपको घर में मिल जाते हैं क्योंकि अभी लॉक्डाउन चल रहा है घर में रहे सुरक्षित रहें वाली स्कीम चल रही है तो हम सारे गरेलू ही प्रयोगों को जानते हैं आपको कोई बाहर की कोई चीज नहीं बता रहे कि इदर उदर से लानी नहीं पड़ेगी पेड आसपास में मिली जाते हैं आपको प्रश्णतों बहुत सारे हैं फिर भी आपको काफ след Пред outlook अब अए डिकल काफ करें आपको क्यों के इसके लिए ही बाहर निकलाएंगी और उसके अलावा इसमें खुजली की समस्या खतम हो जाएगी डेंड्रफ नहीं होगा रूसी नहीं होगी यह आपको ध्यान लखना है नीम सबसे बढ़िया होता है नीम के पत्तों का पेस्ट बना करके भी जड़ों में लगाएं एक गंटे बाद सिर क दो लेंगे तो भी आपकी रूसी की समस्या दूर हो जाएगी बाल जड़ने की समस्या दूर हो जाएगी यह दो प्राब्लम ठीक हो जाएगी नीम के पत्तों का चून का पेस्ट लगाने से और एक और दो तिन युवाओं के इसमें आए कि हमारे चेहरे पर पिंपल्स आए लेकिन ठीक नहीं हो रहा है एक दो के नहीं बहुत नों के प्रेश्ण है तो मैं आपको बता देता हूं इस परिशानी को कहते हैं युवान पीड़ी का जिवान पीड़ी का मतलब कि शोरा वस्था से जब युवावस्था की तरफ विक्ति चलता है उस समय यह निकलते हैं और कई सारों की तो युवावस्था भी आगई 27-28-30 साल के हो गए फिर भी यह पीछा नहीं चोड़ा आज इदर निकला आज आज इदर आज इदर आज इदर परिशान हो जाते हैं तो उसके लिए घरिलू प्रयोग जो की बूरी तरह से सफल देखा मैंने लोगों के उप पर उसमें अनार के छिलके को सुखा लें अच्छे डंग से उसका चून बनाएं और हरड मिल जाती बजार में आपको उस हरड का भी चून मिल जाता है बजार में बराबर और एक नीम के पत्तों का चून बजार में मिल जाता है बना बनाया यहां पिर घर में बना सकते हैं ये तीनों को लेकर के आप कच्छे दूद में डालें और उसके अंदर पेस्ट बना लें और उसको आप लगाएं थोड़े दिनों में त्वच्छा साफ होने लगेगी पुराने निशान भी हट जाएंगी ये युवान पीडिका का पर्मानेंट के और सॉलिशन बता दिया है तो ये आपको करना है इससे आपकी समस्या दूर हो जाएगी युवान पीडिका इसमें उबटन इसको उबटन कहते हैं वास्ता में दूद में जैसे ही आपन डालते हैं तो उबटन तयार हो जाता है इस उबटन को आप लगाएं वैसे शरीर में भी उप्टन अलग अलग कि वो बता दिया गल चाहिप्स आ रहा है मुझा ओम्रह के साथ में लगए धीरे दिरे क्योंकि शैंपू लगाते रहे ताना इस कंपनीー को थे हुरसी बाउंसी बाल लगने लगते हैं इसल की लगने लगते हैं और रहा है तो रहा है टूस को रोका कैसे बाल बढ़ते ही नहीं हम इसलिए कटवाते ही नहीं हम कटवा है तो हमें डर लगता है कि बढ़ेंगे नहीं तो पिर हम कटवाएंगे क्यों तो इसलिए हमें डर लगता तो कटवा है थोड़ा-थोड़ा कटवा है अपने आप उनकी ग्रोथ बढ़ेगी यह तो संसार का निय पिर आपके बालों का स्वास्ट्य खतम हो जाएगा फिर बिल्कुल खराब हो जाएंगे रोज रात को सोते समय आप बालों में तेल अवश्य लगाएं अगर पूरे बाल आपकी उमर तक रखने हैं काले भी रखने मजबूत भी रखने जड़ों से और दो मुएं नहीं रखन लेकिन मैलाओं को अच्छा नहीं लगता तो वह विग लगा करके गूमती बहुत सारे सवाल आएं तो उसके लिए क्या करें बेर का पेड़ होता है बेर जो शबरी के बेर होते हैं वह पेर के पेड़ के जो पत्ते होते हैं उनको ले आए और नीम के पत्तों को लिए बेर क पाउडर बना लें और उस पाउडर का मिक्स्चर करके अप पानी के साथ पीस्ट बना लें और पिर उसको आप अपने सीरुम के अंदर जड़ों तक लगाए और जड़ों तक लगाएंगे तो केश विरिद्धी भी होगी और गंजापन नहीं आएगा क्योंकि जड़े मजबूत हो जाएंगी और दो गंटे तक लगा रहें दो गंटे के बार ठंडे जल से इसको धोलेंगे यह प्रियोग यदि आप 15-20 दिन तक लगाता हर दूसरे दिन करते रहेंगे न तो आपके बाल काले भी हो जाएंगे घने भी हो जाएंगे जड़े मजबूत भी हो जाएंगे दो मुएं भी नहीं रहेंगे और मोटे भी हो जाएंगे उसके अलवागा बाल जल्दी बढ़ेंगे भी और गंजापन भी नहीं होगा यह बाल जा रहें न यह बाउंसर नहीं बनेगा तो यह इतने सारे लोगों के साथ में हमने चलाया आप सभी दर्शकों ने इस का रिक्रम को देखा है और इसको देखने के साथ में प्रश्ण भी किये यह सब आप ही लोगों के प्रश्ण थे और इनी प्रश्णों का समाधान हमने करने का प्रयास किया भी और भी प्रश्ण रहे गए और आगे करेंगे कल हम ध्यान सीखेंगे meditation तो कल के सत्र में हम सभी लोग ध्यान का अभ्यास करेंगे और अगनी तत्व की चिकित्सा के बारे में थोड़ा और जानेंगे दो चार पांस दिन जानते रहेंगे फिर उसके बाद ये सूर्य भगवान की जो दूप आ रहे हैं इसमें अगन अगनी त्व की चिकेस्था चिकिस्सा और इसी अगनी का प्रेयोग हम कैसे कर सकते हैं को जलों के माझजंदे जुठ साथ可 more परखार हैं दो हम जाने के बहुत करहिए हम सी और हिज्ट ब्राइब कें साध में ओम सर्वे भवन्तु सुखिनाह, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रानि पश्यन्तु माकश्य दुखभाग भवित। इस चनल की टीम का पूरे स्वामी नियूज परिवार का सब का अभार है, धन्यवाद है, हम कल फिर इसी कारेकम में सुबह साड़े 6 बजे लाइव इसी फेस्बूक पेज स्वामी नियूज अजमेर के फेस्बूक पेज पर फिर से प्रती दिन की नहाती उपस्तेत होंगे, त में रहे, सुरक्ष रहे, शाल देग देगा